इस अब है गुड इवनिंग के वेडिवन सू अगें वी आज पर दिसका सबावाउट टेकनिकल लेवल्स आइधिंक सभी के मन में क्वेश्चन होगा कि अब बजार आगे क्या करने वला है आगे क्या मोमेंटम रहेगा बेकोज बजार ने आज फिर नया लाइफ टाइम हाइ test किया है 23,562 565 के लिजिए या 580 570 के आस पास का high test किया है so it was expected there is no need to be I would say कि इसमें कोई question mark नहीं था because market is continuously performing अगर आप देखें तो किस तरीके से channel को breakout करके हलां कि इतना strong breakout नहीं दे पा रहा है इतना strong breakout नहीं दे पा रहा रहा है strong breakout कहां से पता लगेगा अगर Nifty कुछ यस तरह का candle draw करें बड़ा और green candle draw करें तो पता लगेगा कि कुछ हा हां यह strongness market मार्केट में है तो एक जो गाप खोल रहा है उतना पॉइंट नहीं निकालता मार्किट जो अपना डे हाई बनाता है वहां से जुरूर गिर के कलोज हो रहा है तो कोई चिंता वाली बात नहीं है मार्किट अभी भी स्ट्रॉंग है बहुत अच्छा स्ट्रॉंग है चलिए आपको कुछ डेटा से भ तो नेचुरली मैटर करता है मार्किट के लिए तो बाइ वैल्यू आप देखें आप नेट में आज 19,000 क्रोड की उन्होंने बाइंग की सेलिंग किया 16,000 क्रोड का तो करीबन धाई हजार करोड का नेट में वैल्यू बाइ साइट पे गया 1500 करोड का डिया ने भी बाइ किया तो करीबन ओपन इंटर्स देखें आप कॉल साइड पे कॉल राइटिंग साइड पे 28,70,000 का राइट है और 34,40,000 का राइटिंग है तो इसका मतलब पूट साइड राइटिंग स्ट्रॉरंग है इसका मतलब मार्किट अपवर्ड में है तो एक और यह भी सिगनल जो है नेट कैश बाइंग के बाद हमें मिल रहा है मार्किट से की मार्किट स्ट्रॉंग ही है अभी वीकनेश नहीं आई मार्किट में लेकिन फिर भी एक बड़ा question ये बनता है कि यार market इस level पे है तो अपने को क्या यहां से purchase करना चाहिए या अपने को यहां से sale करना चाहिए उसका मैं आपको बड़िया stick answer दूँगा जो आपको बहुत जादा help करेगा and believe me मैं जब भी उस चीज़ को apply करता हूँ तो वो कही न कही हमीशा market में मुझे बहुत मदद करता है तो आप भी उस जो मैं आपको वो statement share करूँगा वो आपको option chain data के बाद आपको share करूँगा कि कब आपको market में position बड़ा ले सकते हो आप market में बिना डरे बिना घबराए और य सब्सक्राइब निफ्टी 50 के अगर स्टॉक्स पड़े हैं तो उसमें कहां पर गबराट आपने चिंता करनी चाहिए किस लेवल पर जाके करनी चाहिए वो डिसकस करेंगे डिटेल में उससे पहले एक बार option chain का data डिसकस कर लेंगे ताकि इससे हमीं क्या help मिलती है हमीशा कि हम लोग निफ्टी के लेवल को find out कर पाता है कि निफ्टी कहां पर support ले रहा कहां resistance दिखा रहा है तो सबसे पहले हैं क्या करेंगे support area देखने के लिए call put side पे put writing देखेंगे कि सबसे जादा put writing का open interest कहां पर added है तो देखिए put writing में सबसे जादा open interest added है 2,90,000 contract added है 23,000 वाली ज तो 2,90,000 contract और 27,000 contract केवल कहां पर आपके call writing पर तो majority कहां पर है put writing में तो put writing का मतलब क्या है 23,000 market नहीं आने वाला अब उसके बाद बात करते हैं index देखिए 23,50 के आसपास है तो बाकी और देखते हैं हम लोग put writing और सबसे ज़्यादा कहां पर देखने को मिल रही है 23,400 पे 24,000 contract जो है आपके put side पे write हुए है 23,400 वाले strike price के और अगर आप देखे call side पे तो 88,000 है तो करीबन तीन गुना contract अगर इसका 88 का हम तीन गुना निकाले तो आपना पूरा-पूरा 2,24,000 के आसपास ही निकलता है तो तीन गुना contract यहाँ पे put side पे writing है इसका मतलब put writing strong है यानि कि बाजार उपर जाने के लिए ready है कम से कम 23,400 का एक अच्छा major support level आप market में observe कर सकते हो देख सकते हो तो दोस्तो 23,400 का level और उसके बाद 23,000 का level strong रहेगा उसके नीचे भी कुछ major support levels है जैसे कि अगर बात करें 23,300 का बहुत अच्छा level है यह भी यह भी असानी से नहीं टूटेगा market में और डेड़ लाग contract एड़िड है आपके 23,200 वाली put में तो दोस्तों यह 23,400 के बाद support कहा आएगा 23,300 के बाद का आएगा 23,200 और उसके बाद सीधा आपको support level देखने को मिलेगा 23,000 के असपास तो यह data हमें help करता है major support area देखने में put writing के तरफ अब बात करते है call writing के तरफ क्या data analysis बता रही है देखिए call writing के तरफ सबसे ज़्यादा contract added है जी आपके open interest में 24,000 वाली call के जिसका rate है केवल 2 रुपे 20 पैसे तो कौन 2 रुपे 20 पैसे कमाने के लिए पंगा लेगा market से 3,500,000 contract already जिसका expiry 20 जून यानि कि कल या परसो में expiry है तो 3,500,000 contract no doubt 24,000 यानि कि 20 जून तक तो market नहीं आने वाला ये clear है अब आगे चलते हैं 1,66,000 contract added है आपके 23,800 वाली call में call writing में तो call writing हुआ है यानि कि आपका 23,800 market भी आने के कम chances है क्योंकि आप यहां पर देखेंगे तो 9,000 contract आपके open interest में show कर रहे हैं put writing में तो 9,000 कहां 1,66,000 तो करीबन करीबन अगर आप देखें तो ये आपका करीबन आप मान के चलें 9,21,18 तो करीबन आपका 17,18 गुना time जो है 17,18 एक्स आपके जो है contract call writing में added है यानि कि 23,800 market यहां से आना थोड़ा अभी मुश्किल है करीबन 20 जून की बात कर रहा हूँ मैं तो short term period में आप analysis करके सही डंग से सही तरीके से option chain के data को समझ सकते हो और आप देख सकते हो support कहां आ रही है resistance कहां रही है बहुत अच्छी चीज़ है यह वाकई 23,600 का level पे भी 1,41,000 contract added है इधर 60,000 contract open interest में अभी outstanding है तो इसका मतलब क्या हुआ कि 66 यह 18 तो करीबन यहाँ यहाँ पे धाई गुना contract added है 23,600 वाला तो यह भी कुछ strongness है बजार में की 23,570 निफ्टी आसपास close किया है और 23,550 और 23,600 का level भी थोड़ा सा निफ्टी के लिए अभी cross करना जो है वो easy नहीं लग रहा है इसके अलाबा बात करेंगे 23,700 का level भी थोड़ा असान नहीं होगा निफ्टी के लिए तोड़ना तो चलिए इसका मतलब यह है मोटे तोर पे कि 23,600 भी नहीं जा सकता है तो और नीचे 23,400 का level भी बहुत strong लग रहा है तो मोटे तोर पे क्या निकल के आ रहा है मोटे तोर पे निकल के यह आ रहा है कि भाई market जो है न 20 जून तक वो आपका इसके बीची रहने की उमीद लग रही है बशरते एक condition आप apply कर सकते हो यहाँ पे कि market अगर बड़ा gap up खोला तब जाके वो in levels पे कुछ आगे crossover कर सकता ह है otherwise अगर market flat opening करता है जिस तरीके से market आज opening किया बजार में राइट जिस तरीके का आज opening देखने को मिला बजार में तो ऐसे situation में तो कर सकता है बजार कुछ भी open interest को change कर सकता है outstanding open interest को क्योंकि ऐसे time पे क्या होता है जब बड़ा gap बड़ा gap down कुलता है तो फटा-फट positions cover होती है तो वह open interest आपको हो सकता है कुछ मिंटों में cover होता हुआ दिखाई दे क्योंकि buyer और seller को लगता है कि मेरा loss और जाथा बढ़ सकता है तो दोस्तों अब बात करते हैं हम लोग main point की main point क्या है कि भाई market जो है वो किस direction में हम लोग market में trade बड़ा पकड़ सकते हैं तो में trade पकड़ना चाते हैं कि मैं selling करूं या buying करूं बाइंग करें तो क्या यह level सही है या नहीं है तो उसके लिए सबसे बड़िया तरीका क्या है सबसे बड़िया तरीका है भाई आप wait करें wait for gap up opening और gap down opening gap down opening का wait करें आप इस से आपको क्या मदद मिलेगी देखिए अब बा बादा नुकसान नहीं देगा आप अगर buying side पे बैटेंगे कोई problem कोई दिक्कत परिशानी नहीं देता बजार लेकिन अगर gap down market खुला और आपने buy बनाया तो वो चीज़ गलत हो जाएगी तो trend के साथ काम करने की ज़रूरत है because trend is friend तो gap down opening होता है तो gap down opening का मतलब क्या है कि market में trend reversal होने के chances हैं तो आप वहाँ पे index future में वहाँ से फिर आप अपना selling बिठा सकते हो तो और अगर gap down opening के बाद market ने gap down closing कर दी तो उसके बाद जो है अगर next day भी वो gap down opening करता है तो वो ready है आपको पैसा देने के लिए इसमें कोई doubt ही नहीं है फिर वो उस trend को continue कर सकता है त इस पे खास ध्यान रखें कि gap up opening हो रहा है या gap down opening हो रहा है और अगर flat opening हो रहा है market में तो आपको सबसे बढ़िया practice क्या करनी है भाई आपको सबसे बढ़िया practice करनी है कि भाई जहां जहां support और जहां जहां resistance दिखाई दे रही है market में option chain में जो मैंने आपको समझाया है वह तो जब तक मार्किट बड़ा गैप बड़ा गैप डाउन नहीं कुलता तब तक ट्रेड करने की ज़रूरत थोड़ा सा दूर रहने का बनता है लेकिन अगर बड़ा गैप खोल रहा है तो वहाँ पे आप चांस ले सकते हैं मार्किट में एक गंटे के ट्रेडिंग सेशन के ल होगा और यही अपना जो है ट्रेंड के साथ काम करने के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हमेशा ट्रेंड के साथ काम करें और पॉसिट दा ट्रेंड बिल्कुल प्ले ना करें थैंक यू सो मच कीप लटनिंग कीप वाशिंग माई वीडियो और अगर आपको मेरा वीड में टाकिची थैंक